मैंने एक कोट पढ़ा था एक बुक में कि यार जो अच्छी आदतें होती है ना वो मुश्किल होती है बनने में, लेकिन एक बार जब बन जाती है तो वो आपकी ज़िंदगी आसान कर देती है। बुरी आदतें बनना मुश्किल आसान होती है, लेकिन एक बार बन जाती है तो ज़िंदगी आपकी मुश्किल कर देती है।
हेलो दोस्तों, मैं Dr. Yogendra Singh Rathore आप लोगों के लिए लाया हूँ इनर वेलनेस ट्राइब का अगला एपिसोड। आज हमारे बीच में बहुत ही power pack motivational speaker, entrepreneur, TEDx speaker, Josh Talk speaker और एक बहुत ही पावरफुल इन्फ्लुएंसर एंड पॉडकास्टर मौजूद हैं। So please welcome Zeeshan Shaikh in between us.
Thank you so much for asking me भाई, मैं बहुत I am it's a pleasure to be here.
So Zeeshan, ये कंटेंट क्रिएशन की जर्नी, यूट्यूब की जर्नी कैसे शुरू हुई कि आप एक इंजीनियर हैं एंड इंजीनियरिंग से ये ट्रांजिशन कैसे हुआ?
सो भाई मैं एक लोअर मिडिल क्लास बोल सकता हूँ फैमिली से बिलोंग करता हूँ। मेरे जो डैड है वो टैक्सी ड्राइवर थे, तो उनका हमेशा सपना था कि मेरा बेटा पढ़ लिख के, क्योंकि हमेशा जो लोअर क्लास के लोग होते हैं उनके दिमाग में यही रहता है कि अगर वो जो पॉवर्टी का ट्रैप है उससे अगर आपको निकलना है तो एक ही रास्ता दिखाया जाता है, पढ़ लिख के अच्छा इंसान मतलब अच्छी जॉब कर लो और आ, तो आप निकल जाओगे, उस ट्रैप से निकल जाओगे।
नौकरी ले लो।
ये चीज़ थी। तो बचपन से मुझे भी यही था कि पढ़ूँगा अच्छे से, अच्छे से पढ़ लिया थोड़ा बहुत, वैसे तो मस्ती बहुत करता था बट टेंथ में अच्छे मार्क्स लेके आ गए तो साइंस ले लो अगर अच्छा पढ़ते हो तो। साइंस ले लिया तो साइंस के बाद कुछ ऑप्शंस खुल जाते हैं कि आप डॉक्टर बन जाओ नहीं तो इंजीनियर बन जाओ। अब डॉक्टर बनने के तो इतने पैसे थे नहीं, बहुत ज़्यादा लगते थे। डोनेशन की बात कर रहा हूँ क्योंकि मैं पढ़ाई में इतना भी अच्छा नहीं था कि मेरे को डॉक्टरी में ऐसे ही मिल जाए।
<laughs>
तो लेकिन डैड ने मेरे अब्बा ने तो फिर भी बोले थे कि तू देखो जितना भी खर्चा आएगा टेंशन मत ले, मैं लोन वोन लेके कराऊंगा लेकिन पढ़ लेना। बट मुझे पता था कि यार मैं डॉक्टर बनने लायक नहीं हूँ, मुझे बनना भी नहीं, इतना शौक भी नहीं है, तो मैंने इंजीनियरिंग ले ली। कहीं ना कहीं था, यही था दिमाग में कि अगर इंजीनियरिंग कर लिया तो मैं अमीर बन सकता हूँ, अच्छा नाम इज्जत हो जाएगी। बट जैसे जैसे मैं लास्ट फाइनल स्टेजेस पे पहुँचा, last third year fourth year था, तो मेरा एक ग्रुप था डांस ग्रुप, जहाँ पे फॉर्चुनेटली मिक्स्ड लोग थे। जैसे कोई सेकेंड ईयर का था, कोई फोर्थ ईयर का था, मैं तब थर्ड ईयर या सेकेंड ईयर में था जब ये ग्रुप बना था। तो मुझे पता चला ना जो फोर्थ ईयर के बच्चे थे, जो लोग बहुत अच्छे थे, मेरे से बहुत ज़्यादा अच्छे से पढ़ाई में थे, उनके जो पॉइंटर्स थे वो बहुत अच्छे आए थे, बट स्टिल वो लोगों को जॉब नहीं मिल रही थी। तो मेरे दिमाग में इस बार कि यार ये मतलब एक फसाद टूट गया कि ये क्या है, मतलब इतना अच्छा पढ़ाई में मेरे से अच्छा पढ़ाई कर रहा है फिर भी इसको दस पंद्रह हज़ार की जॉब मिल रही है और वो भी डेढ़ डेढ़ घंटा ट्रैवल कर रहा है। और वो मुझे मतलब उसने बताया था कि यार बहुत तकलीफ है, बहुत मार्केट बहुत ख़राब है। तो मेरे दिमाग में आया कि यार ये तो हो नहीं पाएगा, मतलब ना नाम है ना पैसा है ना इज्जत है, तीनों चीज़ जिसका मतलब बचपन से था कि यहाँ से हो जाएगा वो तीनों नहीं थी। तो तब तब मेरे दिमाग में आया कि क्या करना चाहिए, और मुझे हमेशा से था कि मुझे खुद का करना है, एक चुल थी कि खुद से खुद खुद का कुछ करेंगे। तो तब मैंने सर्च करना स्टार्ट किया कि यार अमीर अमीर लोग बनते कैसे हैं, तो पढ़ाई से तो नहीं बनते, इतना मेरे को समझ में आ रहा है। तो मैंने रिसर्च करी तो मुझे पता जितने भी अमीर लोग होते हैं यूजुअली दे आर बिजनेसमैन, वो business करते हैं। अब बिजनेसमैन कैसे बनते हैं वो थोड़ा रिसर्च की तो पता चला कि अगर आपको रिच इंसान बनना है तो start having rich habits in your life. अच्छी आदतें अगर किसी इंसान की तरह बनना है, उनकी अच्छी आदतें अपने अंदर लाना चालू करो, आप ना धीरे धीरे उनकी तरह बनने लग जाओगे। तो एक सबसे कॉमन हैबिट जो सारे रिच लोगों में मुझे दिखी वो थी रीडिंग की हैबिट। बोलते हैं ना लीडर्स आर रीडर्स। तो मैंने बोला अच्छा ये सही है, ये मैं कर सकता हूँ, बाकी तो पता नहीं। तो मैंने बुक रीड करना, मैंने सर्च किया तो मुझे तीन बुक्स का रिकमेंडेशन आया, rich dad poor dad, the richest man in Babylon और things I didn't learn in school but I wish I had, ऐसा करके एक बुक थी। पहली बुक ही मैंने पढ़ा रिच डैड पुअर डैड, और जैसे ही वो बुक पढ़ा मेरा दिमाग खुल गया, आप बोल सकते हो। उसमें बहुत सिंपल सिंपल बातें थी, लेकिन ऐसी बातें थी जो कभी हमें ज़िंदगी में सिखाई नहीं जाती है। एटलीस्ट लोअर मिडिल क्लास हम लोग को नहीं सिखाई जाती कि यार एसेट क्या होता है।
ना स्कूल में है ना घर में, वैसे नहीं मिल रहा। स्कूल में तो किसी को भी नहीं सिखाई जा रही है फाइनेंशियल एजुकेशन।
राइट, घर में तो उसने तुम जो बातें बोला सही बोला, घर में तो बात करने में मना करता था कि पैसे की बात क्यों कर, अभी तो बच्चा है तो पढ़ाई पे ध्यान दे।
राइट।
लेकिन उसमें बोला कि नहीं पैसे की बात करनी चाहिए, एसेट्स की बात करनी चाहिए। वेरी सिंपल डेफिनेशन, एसेट कोई भी वो चीज़ जो जेब में पैसे डाले, लाइबिलिटी कोई भी वो चीज़ जो जेब से पैसे निकाले। तो सिंपल चीज़ थी, मैंने कोई बताया क्यों नहीं है सिंपल सी चीज़। तो मेरा दिमाग मतलब एक पैराडाइम शिफ्ट आया कि यार ऐसा नहीं, ऐसे भी होती है। आप पैसे से ज़्यादा अपने टाइम की वैल्यू करो, डोंट वर्क फॉर मनी। ऐसे सिंपल सिंपल कॉन्सेप्ट थे जो कभी कोई सिखाता नहीं है। तो मेरा दिमाग खुलना चालू हो गया। मुझे लगा कि यार मेरे पास मुझे सीक्रेट मिल गया है, अब मैं बहुत अमीर बनने वाला हूँ, ये मुझे सब मालूम पड़ गया, अब मैं करोड़पति पक्का बनूंगा।
<laughs>
तो मेरे अंदर एक चुल आ गई कि हम बुक्स पढ़ते हैं और बुक्स पढ़ते हैं।
सही है।
तो मैंने दूसरी बुक पढ़ी, तीसरी बुक पढ़ी, पढ़ते पढ़ते मुझे रियलाइज़ हुआ ना कि एक्चुअल में अमीर बनना बुक से ही सीखा। एक गो गिवर्स करके बुक है कि ज़िंदगी में ना मैक्सिमम लोग को सिर्फ आपसे चाहिए कुछ ना कुछ, मुझे ये दे दो, ये दे दो, पैसा चाहिए, ज़्यादा इनकम चाहिए, ज़्यादा ये चाहिए। बट एक्चुअल में जो लोग बहुत पावरफुल लोग होते हैं ना, वो गो गिवर्स भी होते हैं। वो लोग ज़्यादा देने पे फोकस करते हैं कि मैं अपनी ऑडियंस को क्या दे सकता हूँ, दूसरों को क्या दे सकता हूँ, कितनी वैल्यू मैं ऐड कर सकता हूँ। तो मैंने ये चीज़ सोचा कि मैं सबसे ज़्यादा वैल्यूबल चीज़ लोगों को क्या दे सकता हूँ। मैं ये मुझे पता चला कि यार ये जो बुक्स पढ़ने की चुल आई है वो मेरे अंदर आई है, लेकिन इंडिया में नहीं है। इंडिया को बुक्स को अभी भी बहुत गंदी निगाह से ही देखते हैं, मैं भी देखता था तो, और लोग नहीं पढ़ पाते हैं।
<laughs>
जैसे मैंने कई लोगों को मैं सजेस्ट भी किया था कि बुक पढ़, लेकिन कोई लीस्ट बॉदर था बुक पढ़ने के लिए। तो मैं सोचा कि ये मेरे पास वैल्यूबल चीज़ है, मैं बुक पढ़ सकता हूँ। उसको ही मेरे को समझाने की चुल भी हमेशा से थी। और तब मैंने नोटिस किया कि एक मार्केट गैप भी था, इंडिया में कोई भी बुक समरी एनिमेशन फॉर्मेट में समझा रहा नहीं था। तो मुझे लगा गैप है, इसको फिल करते हैं। जैसे ही मैंने बुक चालू बनाना चालू किया, बहुत जल्दी विद इन फ्यू मंथ्स काफ़ी अच्छे मेरे को रिस्पॉन्स मिले। मेरे मैं स्टार्टिंग में हाँ वाइट बोर्ड एनिमेशन
कुछ डूडल वीडियोस बनाते थे ना तुम, बट वो वाइट बोर्ड एनिमेशन जो रहता था वो वीडियो में किताबें एक्सप्लेन करते थे।
एक्सप्लेन करता था मैं।
ओके,
हाँ, वैसे मेरी जर्नी स्टार्ट हुई और वहाँ से व्हाट्सएप पे मेरा वीडियो रिच डैड पुअर डैड का ही वायरल हो गया।
अच्छा,
हाँ, तो <laughs> वहाँ से मेरी जर्नी स्टार्ट हुई एंड नाउ अभी तो सात साल से मैं seeken पे काम कर रहा हूँ एंड बाकी बहुत सी चीज़ें चल रही है।
अभी फोर मिलियन सब्सक्राइबर्स हैं आपके उस पर।
हाँ, यूट्यूब पे तो फोर मिलियन सब्सक्राइबर्स एक चैनल पे है। हमारे दो और चैनल, एक जीशान शेख है जहाँ पे मैं podcast करता हूँ, एक seeken jigyasa चैनल है जहाँ पे हम साइंस से रिलेटेड वीडियोस बनाते हैं। तो ये दो तीन चैनल है और भी चीज़ें चल रही है।
ये जो कंटेंट क्रिएशन की जर्नी रही, इसमें मैंने बहुत से लोगों को देखा कि कंसिस्टेंट नहीं रह पाते लोग। So how to maintain consistency in content creation?
देखो, हम है ना हैबिचुअल क्रिएचर्स हैं। एक बार है ना किसी चीज़ की आदत बन जाती है तो वो बहुत मुश्किल हो जाती है छूटना।
मैंने ना फॉर्चुनेटली अनफॉर्चुनेटली आप बोल सकते हो कि मेरे दिमाग में मैंने ये एक चीज़ बैठा ही ली थी कि कुछ भी हो जाए संडे को वीडियो जाना ही जाना चाहिए। एक मतलब हैबिट बनाने के लिए मैंने देखो कंसिस्टेंसी के लिए ना कई बार लोग नहीं कर पाते क्योंकि या तो ऐसे गोल सेट कर लेते हैं जो उनके कंट्रोल में नहीं होता है। जैसे कि अगर मैंने ये गोल सेट कर लिया होता कि यार मैं हर दिन हर दिन वीडियो डालूंगा या हर तीन दिन में वीडियो डालूंगा तो मेरी कैपेबिलिटी ही नहीं हो पाती। वो टाइम पे मैंने अपने लिए सिर्फ एक लक्ष्य, एक ही गोल था। तब मैंने अपनी हेल्थ पे फोकस नहीं किया, तब मैंने अपने रिलेशनशिप पे फोकस नहीं किया। मेरे दिमाग में सिर्फ एक गोल था कि हर संडे एक वीडियो जाना चाहिए और वो एक वीडियो जा रहा था रेगुलरली। और जैसे जैसे आप अच्छा काम करके डालते हो और व्यूज़ मिलना चालू होते हैं तो वो दिमाग को लगता है एक डोपामिन मिलता है। हर संडे को एक डोपामिन रश मिलता था। व्यूज़ से इतना फ़र्क नहीं पड़ता था, लेकिन एक अचीवमेंट रहती थी कि हर संडे मैं डाल रहा हूँ और फिर वो कंसिस्टेंसी बनना चालू हो गई। आज ऐसा टाइम आ गया कि बिना संडे को वीडियो नहीं जाएगा तो मेरे को जमेगा ही नहीं, क्योंकि वो हैबिट होती है। आपकी भी कोई आदत होगी जो आप और हमेशा करते हो, अगर वो नहीं होती होगी तो आपको ओ सी डी जैसा फील होता है कि यार क्यों नहीं हो पाया।
राइट,
तो कंसिस्टेंसी का ये है कि आप हैबिट फॉर्मिंग पर फोकस करो। और कुछ मैं आपको बुक रिकमेंड कर सकता हूँ, आप बुक पढ़ो हैबिट फॉर्मेशन की, पावर ऑफ हैबिट करके एक बुक है बहुत अच्छी, वो आपको पढ़नी चाहिए।
ज़रूर।
उसके अंदर क्यू, रूटीन और रिवॉर्ड का एक कॉन्सेप्ट है कि आप है ना, जैसे कई बार सिगरेट की आदत कैसे लगती है, तो एक दोस्त मिलते हैं, वो एक क्यू होता है, क्यू मतलब एक निशानी, साइन, एक ट्रिगर मिलता है कि हाँ दोस्त दिखे, उसको देखते साथ ही कई बार मतलब सिगरेट पीने का मन करता है, ऐसे करके करते हैं, तो वो एक क्यू है।
ट्रिगर जैसे।
फिर एक रूटीन होता है, फिर दोनों दोस्त कहीं मिलके कोई एक स्पॉट पे जाते हैं <laughs> कहीं पे भी उनका पीने का वो रूटीन है, और फिर जब वो लोग सिगरेट लाइट करते हैं तो उनको रिवॉर्ड मिलता है। तो कोई भी हैबिट ये बेसिक तीन स्ट्रक्चर से गुजरती है। तो अगर आप इन तीनों पे भी काम करोगे तो आप एक हैबिट क्रिएट कर सकते हो। अपने आप को कोई क्यू दो, एक रूटीन बनाओ और उसके बाद अपने आप को रिवॉर्ड दो।
एंड uh, कई बार जब हैबिट अच्छी लग जाती है वैसे बुरी भी लग जाती है, ठीक है, हाँ, तो हैबिट से बाहर कैसे आए, कैसे जाना है वो तो बताया, बाहर आने के लिए इफ़ यू कैन गिव.
हाँ, बुरी लगना ज़्यादा आसान। देखो हैबिट अच्छी रहे चाहे बुरी रहे, दोनों का स्ट्रक्चर यही है। तो अभी है ना, मैंने एक कोट पढ़ा था एक बुक में कि यार जो अच्छी आदतें होती है ना वो मुश्किल होती है बनने में, लेकिन एक बार जब वह बन जाती है तो वो आपकी ज़िंदगी आसान कर देती है। बुरी आदतें बनना मुश्किल आसान होती है, लेकिन एक बार बन जाती है तो ज़िंदगी आपकी मुश्किल कर देती है।
हाँ,
आई थिंक सबसे पहले तो psychology आती है कि आपको ना ये दिमाग में रखना कि मुझे अच्छी आदतें बनानी है। मेंटेलिटी क्या आदत है, आप भी, आपने इतनी सारी चीज़ें अपनी लाइफ में अचीव की है, आई एम सो श्योर आप भी चीज़ को मानते होंगे कि मेंटालिटी कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। एक बार आप इधर से मान लेते हो कि मुझे करना है, उसके बाद हर चीज़ होना थोड़ी आसान हो जाती है। लोग है ना ज़्यादातर यहीं से नहीं मान पाते, ज़्यादातर यहीं से ये नहीं क्रिएट कर पाते कि यार जैसे स्मोकिंग का ले ले, यहाँ पे ही नहीं क्रिएट कर पाते कि नहीं मैं एक स्मोकर नहीं बनना चाहता हूँ, मेरी आइडेंटिटी स्मोकर की नहीं है। कहीं ना कहीं यार रहता है यार अब चल थोड़े दिन के लिए छोड़ूंगा, कुछ टाइम के लिए छोड़ूंगा, यहाँ से वो लोग जीत नहीं पाते। उसके बाद चलो एक बार मेंटालिटी जीत ले। बेसिकली मेरा बोलने का मतलब ये है कि पहले आप मेंटालिटी अपनी स्ट्रॉन्ग करने की कोशिश करो कि ये बहुत गंदी चीज़ है, चाहिए तो लिखो पेज पे जाके लिख सकते हो कि सिगरेट से ये होता है, ये होता है, उसके ऊपर कुछ मूवीज़ देख लो, डॉक्यूमेंट्री देख लो, अपने सबकॉन्शियस में बैठाना स्टार्ट करो कि यार ये चीज़ सिगरेट बहुत गंदी चीज़ है, कैंसर से, धूल से, इससे उसको वो करना चालू करो, अटैच करना स्टार्ट करो अपने दिमाग में। उसके बाद आप यही सेम चीज़ को कर सकते हो, जो क्यू रूटीन रिवॉर्ड वाली चीज़ है ना, वो आप जैसी क्यू मिल रहा है आप ना रूटीन चेंज कर दो। रूटीन में जैसे आप कहीं पे कोई अड्डे पे जाते थे पीने के लिए, उससे अच्छा आप एक काम करो कोई रेस्टोरेंट चले जाओ, मतलब कोई एक बेटर हैबिट की तरफ चले जाओ, कहीं घूमने चले जाओ, और रिवॉर्ड पे आप अपने आपको कुछ भी दे सकते हो, मे बी चॉकलेट होगी, मतलब जो भी आप खाने जा रहे हो तो खाने रिवॉर्ड हो गया, कुछ और करने जा रहे हो, वो आप पे डिपेंड करता है कि आपके लिए आपको क्या लगता है क्या चीज़ रिवॉर्ड होगी। और ऐसे आप अपने रूटीन और रिवॉर्ड को चेंज करके अपनी हैबिट्स को ओवरकम कर सकते हो।
So true. I think our brain works on the principle of pain and pleasure, right?
right, ये जब हाँ,
So pain को अवॉइड करेगा, प्लेजर की तरफ जाएगा। तो पेन भी क्रिएट कर लें और एक प्लेजर भी क्रिएट करें that if I come out of it what are the positive things that are going to happen, right? Negative associations कई बार क्या होते हैं कि they don't work for people. तो आपने कहा हेल्थ के लिए, अब हेल्थ की क्या इमेज हुई? हेल्थ की कोई इमेज नहीं है, तो अब आपको हेल्थ क्यों चाहिए? बोले ज़्यादा जी सको। अब ज़्यादा जीने की भी इमेज नहीं है, तो ये भी अनस्पेसिफिक कमांड है। तो ज़्यादा जी के क्या करेगा, क्यों जीना है ज़्यादा? बोले ज़्यादा इसलिए जीना चाहता हूँ क्योंकि घर में मेरी छोटी बच्ची है और चाहता हूँ कि उसकी शादी में मैं रहूँ। इसकी इमेज आ गई। अब वो इमेज एक शानदार सी बनवा करके उसके सबकॉन्शियस में फीड कर दो। अब इमेज चली गई है कि इस इमेज के लिए यहाँ पहुँचने के लिए इसको छोड़ना है। Now the subconscious will engage. अब सबकॉन्शियस अपने इंटरनल रिसोर्सेज को इंगेज करेगा, विल पावर को इंगेज करेगा, आइडेंटिटी शिफ्ट लेकर के आएगा, इनफ मूड motivation जो मैनेज करना है वो motivation मैनेज करेगा। इसलिए हम देखते हैं ना कई बार कि कई बार तो हमें ये फॉर्मूला जो हैबिट लूप है, ये हैबिट लूप फॉलो करना पड़ता है, बट कई लोग हमने देखे होंगे कि एक रात में बदल जाते हैं। एक दिन बस डिसाइड कर लिया कि अभी कल से नहीं पीना और बस फिर उन्होंने बंद कर दिया पीना, राइट? सो ये मोमेंट्स कब आते हैं? ये मोमेंट्स तब आते हैं when the when your goal is planted in the subconscious and it has been received by the subconscious. So जो आपने पॉइंट कहा कि मेंटेलिटी जीतना, वो actually this is the way the person can actually win the mentality and then they can apply the external strategy कि जो स्ट्रैटेजी लगानी है वो फिर लगा सकते हैं।
क्योंकि यूजुअली ये आपने एकदम चीज़ सही बोली, मैंने इसलिए बोला स्टार्टिंग में बोला मेंटालिटी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कई बार लोग एक दिन में चेंज हो जाते हैं। टोनी रॉबिन्स भी ये चीज़ बहुत बार बोलते हैं, sometimes one decision is enough to change your life. एक बार एक डिसीजन ले कि नहीं करना है तो नहीं करना है। कई बार ऐसा होता भी है, आप लोग के भी किसी का किसी का हुआ होगा कि यार गर्लफ्रेंड आ जाती है, गर्लफ्रेंड ने मना कर दी तो उस दिन सिगरेट छोड़ दिया, फिर बंदे ने सिगरेट नहीं पिया, पता नहीं वो क्योंकि उसने मे बी मेंटल इमेज ये बना ली होगी कि मुझे इसके साथ रहना है और अगर मैं पीऊँगा तो छोड़ दूंगा, छोड़ने की इमेज, वही पेन एंड प्लेजर प्रिंसिपल जो आपने बताया, राइट।
<laughs> या तो साथ रहने की इमेज या फिर छोड़ने की इमेज, हाँ वो इमेज चली गई।
तो यही है एट द एंड मेरे को लगता है ना सबसे इंपॉर्टेंट वही मेंटालिटी है। स्टार्टिंग में ना जब मैं कुछ अपनी ज़िंदगी में थोड़ा बहुत भी अचीव नहीं किया था, अभी थोड़ा बहुत कर लिया, तब मुझे लगता था यार ये लोग है ना जो अच्छा अचीव कर लेते हैं मिलियनर्स बिलियनर्स ये लोग सिर्फ ऐसे ही पकाते हैं कि यार मेंटालिटी मेंटालिटी ये लोग को ना एक्चुअल में अपना सीक्रेट बताना नहीं है स्टेप्स बताने नहीं कि लोग कैसे अमीर बने।
<laughs> हाँ हाँ।
बट जैसे जैसे मैंने अपनी लाइफ में चीज़ें अचीव करी मुझे समझ में नहीं यार एक्चुअल में everything is about mentality.
So mentality पे थोड़ा और अपन डेप्थ में चलते हैं कि कई बार आपका माइंड आपका फ्रेंड होने के बजाय बहुत से लोगों के लिए दुश्मन बन के बैठा रहता है। तो ऐसे मोमेंट्स में जब लोग बैठ करके ओवर थिंकिंग कर रहे हैं, बहुत सारा सेल्फ डाउट ले रहे हैं, और मैंने कई पोटेंशियल वाले लोगों को देखा है कि जो इतना ज़्यादा ओवर थिंकिंग करते हैं कि एक्शन ही नहीं ले पाते, वो मोमेंटम ही खो देते हैं एक्शन लेने का। So what's your take on that, how person can come out of this over thinking trap?
So एक बुक है how to stop worrying and start living by Dale Carnegie. मेरे को मैं पर्सनली जब मैं ना मैं बहुत ज़्यादा अपनी लाइफ में वरी कर रहा था, मेरी लाइफ में थोड़ी प्रॉब्लम्स चल रही थी, मेरी सिस्टर की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब थी, उसमें बहुत एंगेज होना पड़ता था, उसको टीबी हो गई थी और तो बहुत बार हॉस्पिटल जाना आना ये सब चीज़ें मुझे बहुत तकलीफ़ दे रही थी। तो वो बुक थी, वो बुक ने मुझे काफ़ी हेल्प करी थी। उसमें कई सारे प्रिंसिपल्स थे, जैसे कि एक था कि start living in a day tight compartment. कई बार हम लोग वरी इसलिए कर हम फ्यूचर को लेके बहुत वरी करते हैं ना कि फ्यूचर में क्या होगा, फॉर एग्जांपल टीबी हो गया, मेरी बहन को कुछ हो गया तो क्या होगा, दिमाग बहुत वो हो जाता है, पगला जाता है जब वो कन्फ्यूजन स्टेट में रहता है, तो उसको क्लैरिटी चाहिए।
Right,
तो एक चीज़ उसने क्लैरिटी दी कि सिर्फ आज का दिन पे फोकस करो। Day tight day tight compartment का मतलब है कि सिर्फ आज क्या क्या होने वाला, आज आप आज तो आपके कंट्रोल में है ना, आज आप क्या कर सकते हो, मे बी आपकी अपनी बहन के लिए आप दवा ला के दे सकते हो, आज मे बी आप एक वीडियो शूट कर सकते हो, आज आप मे बी एक स्क्रिप्ट लिख सकते हो। तो ज़्यादा फ्यूचर का मत सोचो, सिर्फ आज पे। और एक स्टेप और जा चले आगे चले जाए तो पावर ऑफ नाउ करके एक बुक है बहुत अच्छी, एकार्ट टोले की बुक है।
एक आटो की बुक है, यस।
हाँ, उसमें भी वो, वो तो और एक स्टेप आगे जाके कि यार आज पे भी नहीं, आप सिर्फ अभी पे फोकस करो जितना आप, इसका आंसर कहीं ना कहीं मुझे सही लगता है।
<laughs>
अगर ये करना बहुत मुश्किल है, बोलना आसान है, करना बहुत मुश्किल है, लेकिन टू बी वेरी ऑनेस्ट कहीं ना कहीं इस चीज़ ने मुझे हेल्प करी कि जब मैं कोई प्रेजेंट मोमेंट में कोई एक चीज़ कर रहा हूँ, जैसे अभी मैं podcast कर रहा हूँ तो सिर्फ podcast कर रहा हूँ, अभी मेरे दिमाग में ये नहीं चल रहा कि seeken का मेरे को एक वीडियो बनाना है या डीबीसी का podcast करना। अगर मैं वो चीज़ वरी करूँगा तो यहाँ की भी चीज़ ख़राब होगी, ये podcast भी अच्छा नहीं हो पाएगा और कहीं ना कहीं वो वरी मुझे प्रॉब्लम ही देगी। तो एक सिंपल सा सोल्यूशन है, बट बहुत मुश्किल है, बोलने में सिंपल है, अप्लाई करने में बहुत मुश्किल है। तो मैं आपका भी टेक इस पर चाहूँगा, आप भी बताना कि कैसे इसको अप्लाई कर सकते हैं एकदम मोमेंट में जीने को, काइंड ऑफ एनएलपी के थ्रू में भी।
मुझे ऐसा लगता है कि हर नॉलेज एक कॉन्टेक्स्ट में सच है, मतलब उसके पीछे का एक कॉन्टेक्स्ट है जिसमें वो सच है। अगर वो कॉन्टेक्स्ट निकाल दिया तो वो नॉलेज बिल्कुल विपरीत हो सकती है, अपोजिट हो सकती है। जैसे कि ये बात ही कि लिव इन द प्रेजेंट, मेरा ऐसा मानना है कि rapist and criminals live in the present, कि एक रेपिस्ट सिर्फ प्रेजेंट में ही तो जी रहा है, अगर वो थोड़ा सा फ्यूचर सोच ले अपना और सामने वाले का, तो शायद उसकी जो इम्पल्स है उस इम्पल्स पे उसका कंट्रोल आ जाएगा।
हम्म। अच्छा, हाँ, राइट,
हम कहते हैं कि डर के आगे जीत है, अब ये एक तरीके से सही भी है, लेकिन डर के आगे मौत भी है, सिर्फ जीत नहीं है, कई बार मौत मिलेगी।
हम्म, हाँ,
So what I believe is कि पहली चीज़ तो लोग इसका मीनिंग राइटली समझे कि living in the present moment का मतलब ये नहीं कि आपको हर समय प्रेजेंट मोमेंट में रहना है।
बिकॉज हर समय प्रेजेंट मोमेंट में रहेगा तो जो एडिक्ट है वो भी तो प्रेजेंट मोमेंट में ही जी रहा है। उसके हाथ में जो सिगरेट है उसका पूरा फोकस जो सिगरेट पे ही तो है। वो अगर अपने माँ बाप का फ्यूचर सोच ले, वो जो सुसाइड कर रहा है वो भी तो सिर्फ अपना प्रेजेंट ही देख पा रहा है, अपना फ्यूचर नहीं दिख रहा उसको, राइट? तो फ्यूचर देखना जो है वो एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रक्रिया है हमारे ब्रेन की, बिकॉज इसे ये basically technically it is a simulation कि हम अपने पास डेटा को लेकर के, एक्सपीरियंसेस को लेकर के उस मॉडल को फ्यूचर में प्रोजेक्ट करते हैं। This is called simulation. तो we are trying to project the simulation of future कि फ्यूचर ऐसा ऐसा हो सकता है। बट जब ये सिमुलेशन सिर्फ नेगेटिव सिनारियोज को सिमुलेट करता है तो it becomes worry. But if it can, uh, simulate the positive scenarios then it becomes constructive imagination, जो कि एक साइंटिस्ट भी करता है, एक, एक कवि भी कर सकता है, एक प्लानर कर सकता है, एक मिलिट्री प्लानर करता है, right?
हम्म। Right.
So the problem here is basically, is it happening automatically और is it happening consciously?
Hmm.
Even thinking negative can be very positive if it is happening consciously. For example, मैं अगर चंद्रयान लॉन्च कर रहा हूँ तो मुझे जितना नेगेटिव हो सके उतना नेगेटिव सोचना चाहिए कि क्या-क्या गलत जा सकता है। जितना ज़्यादा मैं नेगेटिव सोच रहा हूँ उतना ज़्यादा मैं करेक्ट कर सकता हूँ और उतना ज़्यादा बढ़िया वो चंद्रयान को अपनी धुरी में डाल सकता हूँ। तो यहाँ पे बात पॉजिटिव या नेगेटिव की नहीं होती, बात यहाँ पे है इज इट कॉन्शियस और इज इट कंपल्सिव। तो वरी की प्रॉब्लम कहाँ पे आती है? वरी का मेन नेचर यह है कि कंपल्सिवनेस है इमेजिनेशन में, और सेम वे अगर प्रेजेंट मोमेंट में रहना भी कंपल्सिवनेस हो गई तो then it will become a problem for the person. So what is more important is to live consciously, and living consciously doesn't mean that we always have to be in the present moment. Mean you have to live consciously. For example, right when you are here, your concentration and you are consciously present here. There is no automatic thing here, you are consciously present here. तो ये अगर नाउ पे आ जाएं, जो पावर ऑफ नाउ की हमने बात की थी, अब ये नॉलेज कहाँ पे सच है? ये नॉलेज का कॉन्टेक्स्ट है कि आप सपोज meditation कर रहे हो तो rapist, criminal and meditators, they live in present moment. तीनों लोग एक ही बकेट में आ गए। अब मेडिटेटर्स, तो जब इंसान कह रहा है प्रेजेंट मोमेंट में जियो, तो बेसिकली ये कहना चाह रहा है, उस कॉन्टेक्स्ट को ले रहा है कि जब भी आपका विचार फ्यूचर में भाग रहे हैं, it is called simulation, past में भाग रहे हैं तो इट इज़ कॉल्ड रूमिनेशन। तो जब आप सिमुलेशन और रूमिनेशन में चल रहे हो तो दोनों से हट करके प्रेजेंट मोमेंट में अपनी अवेयरनेस को लेकर के आ जाए।
उस प्रेजेंट मोमेंट में लाया। But we can not make it a rule that you always have to live in present moment. Otherwise एक एडिक्ट जो सामने बर्गर देख करके उसके आगे सरेंडर कर रहा है, वो प्रेजेंट मोमेंट में ही होने की वजह से सरेंडर कर रहा है।
राइट, एग्जैक्टली। ये आपने ये बात बोली ना, बहुत इंपॉर्टेंट है। One of the best principle जो मैंने अभी तक पिछले इतने सालों में सीखा है ना, वो यही है, nothing is black and white. आप ना ब्लैक एंड वाइट बाइनरी में सोचना बंद कर दो कि या तो ये सही है या तो ये गलत है। एग्जैक्टली हर चीज़ के पीछे हर चीज़ रिलेटिव होती है, जैसे आपने बोला कॉन्टेक्स्ट में होती है। क्योंकि कई सारे ऑथर्स मुझसे भी कई बार कमेंट में आते हैं कि भाई पिछली बुक समरी में तो आपने ये बोला था कि सेविंग पे फोकस करो, ये वाली बुक समरी में आप बोल रहे हो कि सेविंग पे नहीं कमाने पे फोकस करो, तो कई बार ये कैसा वो हो रहा है, कॉन्ट्राडिक्ट हो रहा है। बट मुझे मालूम है वो कॉन्ट्राडिक्ट नहीं हो रहा है, क्योंकि ये जो ऑथर बता रहा था वो एक अलग पर्सपेक्टिव से बता रहा था, पर्सपेक्टिव था।
हाँ, एक कॉन्टेक्स्ट बता रहा था,
ये वाला पर्सपेक्टिव ये था कि जो बंदा एकदम हर दिन खर्चा कर रहा है भाई, वो कमा रहा अगर एक लाख रुपए और वो अपने खर्चे कर रहा है डेढ़ लाख के, तो वहाँ पे आपके लिए सेव करना, सेविंग इंपॉर्टेंट है।
तो उसके लिए सेविंग इम्पोर्टेंट है। यस,
लेकिन अगर आप कमा ही नहीं रहे हो, मतलब वहाँ कई बार लोग है ना, मैंने देखा हूँ कि पाँच दस हज़ार रुपये कमाते हैं और फिर सेविंग और इन्वेस्टिंग पे फोकस करते हैं, तो उससे आप क्या ही कर लोगे। इससे अच्छा तब आप ज़्यादा कमाने पे फोकस करो। आप एक करोड़ कमा के सेव इन्वेस्ट करोगे तो वो ज़्यादा आपको जल्दी रिटर्न्स देगा।
ट्रू।
तो एट द एंड क्रक्स आपने जो बोला एकदम सही है मेरे हिसाब से, वो चीज़ सबको समझनी, कॉन्टेक्स्ट समझो।
या this is the this is the difference between knowledge and wisdom.
Right.
Wisdom means when you know the context of the knowledge. If you know the context of the knowledge, then it is wisdom. You will precisely know where to use it and where not to use it, right? वरना क्या होगा, जो किसी ने सपोज ये किताब पढ़ ली, live in the present moment suppose, और जिम जा कर के आया और सामने एक पिक्चर दिख गई जिसमें pizza, cheese burst pizza, cookies, ice cream सब लगी हुई है और देख करके मुंह में सलाइवा जनरेट हो रहा है। अब ये इसका द्वंद्व चल रहा है, उसका डुअलिटी अंदर पोलैरिटी, पोलर पार्ट्स उसके एक्टिव हो गए। एक कह रहा है कि अभी जिम गया था, एक्सरसाइज करी थी, तुझे पतला नहीं होना क्या, फिट नहीं होना क्या, एब्स नहीं बनाने क्या। दूसरा कह रहा है लेकिन ये भी तो अभी बड़ा प्यारा लग रहा है। सारा द्वंद्व चलेगा, फिर एंड में उसको याद आ जाएगी एक आध टोले ने कहा था live in the present moment, past is gone, future is imagination, only present is the life.
<laughs>
अब वो क्या <laughs>
You only live once. Actually ये पूरे क्लास ऑफ थॉट है ना, फिलोसफी की दो स्कूल्स है, आपने पता, स्टोइक और एपिक्यूरियन। तो स्टोइक फिलोसफी यही बोलते, दोनों में से मतलब मैक्सिमम लोग इन दोनों सेक्शंस में ही आते हैं। एपिक्यूरियन लोग ये बोलते हैं कि यार आज में जीना है, आज जो करना है मजे, YOLO, you only live once. अभी तो थोड़ा आउटडेटेड हो गया, मैं जब स्कूल कॉलेज में था तो योलो बहुत फेमस था, तो यू ओनली लिव वंस, तो भाई आज ही पार्टी करो, आज ही दारू करो, जो करना है आज करो मजबूत, वो एपिक्यूरियन है। और स्टोइक फिलोसफी ये बोलती है कि आप आज को सेक्रीफाइस करो ताकि आपका कल अच्छा हो सके, आज जिम में जाके वो पेन लो ताकि कल आपकी हेल्थ बहुत अच्छी हो सके। तो कहीं ना कहीं
तो आपको एक्चुअली बैलेंस इट्स नॉट नेसेसरी। बहुत अच्छा पॉइंट आपने डाला कि human brain has a, this is called polarization bias, कि हमारे ब्रेन में एक बहुत सारे बायसेस हैं, दोष है मतलब के। तो एक बायस ऐसा होता है पोलराइजेशन बायस, मतलब कि ज़्यादातर लोगों को लगता है मुझे एक साइड लेनी ही है, कि I have to be इधर एट दिस साइड और at this side. And I think इस पोलराइजेशन बायस का ही पॉलिटिशियंस गलत फ़ायदा भी उठाते हैं।
बहुत लोग
इस बायस को यूज़ करके हमेशा ग्रुप्स को पोलराइज कर देंगे। और आई थिंक जो बीच के रास्ते में चलते हैं, ठीक है, फिर ये भी है कि इनकी फॉलोइंग बनना मुश्किल हो जाती है, क्योंकि आपको एक साइड लेना ज़रूरी है, क्योंकि क्योंकि लोग बायस्ड हैं।
राइट, ज़रूरी है, राइट।
बट एक तबका मेरे ख्याल से जो मैंने देखा, मेरी ऑडियंस में भी देखा, एक तबका ऐसा है जो बैलेंस्ड अप्रोच में चलना चाहता है, मगर उस अप्रोच में चलने के लिए थोड़ा सा आई क्यू भी अच्छा होना चाहिए, ई क्यू भी अच्छा होना चाहिए, एस क्यू भी अच्छा होना चाहिए। तो आपके जो क्वेश्चंस हैं वो सभी थोड़े हाई लेवल पे होने चाहिए, तब आप वो बैलेंस का रास्ता अपना सकते हैं। तो अब एक और चीज़ आती है self doubt. I think worry is based in imagination and self doubt is based in inner voice. तो वो विजुअल में है वरी और, uh, सेल्फ डाउट आवाज़ में है। तो how to deal with self doubt? कभी जब आप कंटेंट क्रिएशन की जर्नी पे होंगे तो कभी सेल्फ डाउट तो आता होगा, तो कैसे उस सेल्फ डाउट को डील करते थे और ऑडियंस को कैसे गाइड कर सकते हैं सेल्फ डाउट डील करने में, स्पेशली जो लोग अभी बिगनर हैं?
मेरे साथ ना बचपन में एक इंसिडेंट हुआ था, पता नहीं क्यों मेरे दिमाग में छप सा गया। मैं एक बार ना शॉप पे गया था कुछ कपड़े खरीदने के लिए, और वो बंदे ने, जो शॉप ओनर था ना, उसने मेरे को देख के बोला कि यार ये बंदे का आप, ये बच्चा तुम्हारा बहुत अच्छा है, इसका फ्यूचर बहुत ब्राइट होगा, ये कुछ ना कुछ अपनी ज़िंदगी में बहुत बड़ा करेगा। और पता नहीं कि वो चीज़ मेरे दिमाग में छप गई, वो चीज़ हमेशा रह गई। अब मैं ये स्टोरी क्यों बता रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ क्योंकि ना कई बार कोई आपको जब पॉजिटिव कोई चीज़ बोलता है ना, उसको मान लो, उसको एक्सेप्ट कर लो कि हाँ होगा ऐसा।
अच्छा। <laughs>
हमारे दिमाग है ना बहुत पावरफुल चीज़ है, अगर आपने किसी कोई चीज़ को मान ली ना तो फिर हमारा वो, वो उसको प्रूफ करने के लिए कई सारी चीज़ें करने लग जाएगा। अब वो तो उसने एक लाइन बोला था, बट मुझे लगता है वो एक लाइन की उसकी बहुत इंपैक्ट हुआ मेरी ज़िंदगी पे, क्योंकि वो उस एक लाइन ने मेरे को कॉन्फिडेंस दिया, क्योंकि मैंने उसको माना, मैंने किया कि हाँ सच में मैं कुछ बड़ा काम करूँगा। और मुझे लग रहा है आज मैं podcast कर पा रहा हूँ, कहीं ना कहीं उस एक लाइन का भी बहुत पावर है। तो मेरे हिसाब से ना हम लोग आजकल है ना अपने आप के ऊपर बहुत हार्श हो गए हैं, स्पेशली आज के सोशल मीडिया के टाइम पे ना हम लोग बहुत हार्श है। हम लोग कुछ भी करेंगे थोड़ा बहुत तो हम लोग देखेंगे कि यार ये तो मेरे से इतना ज़्यादा कर रहा है, मेरे पे तो सिर्फ पाँच लाख ही व्यूज़ आए, इसके पे तो एक मिलियन व्यूज़ आए हुए, भले से उसके पास पाँच लाख व्यूज़ आए हैं। मैं कंपैरिजन बता रहा हूँ, एक बंदा सोशल मीडिया में स्पेशली आप जिसके पास सौ फॉलोअर्स है ना, वो दो सौ से चल रहा है, दो सौ वाला एक मिलियन, मतलब एक वो कांस्टेंट जैसे पैसे में होता है वैसे ही ना इधर पे भी है ही, आएगा वो तो मेरे में भी अभी भी आता है, बट ट्राई करो अवॉइड इट एंड सिर्फ अपने ऊपर फोकस करो और अपने आप को छोटे छोटे गोल्स दे के उसको अचीव करने की कोशिश करो, तो आपको ना एक कॉन्फिडेंस आना चालू होगा।
सोशल कंपैरिजन जो,
जैसे कि, और ऐसे गोल्स मत दो जो आपके कंट्रोल में नहीं है। एक बुक है seven habits of highly effective people, उसके अंदर बताते ना कुछ हैबिट्स होती है जो आपके कंट्रोल में होती है, कुछ हैबिट्स जो आपके कंट्रोल में नहीं है। फोकस ऑन द हैबिट्स जो आपके कंट्रोल में है।
राइट,
एक सेरेनिटी प्रेयर भी है जो मेरे को बहुत पसंद है, सेरेनिटी प्रेयर, कि ये एक प्रेयर है बेसिकली, ये, अ,
बुक है क्या है मतलब क्या कोई?
मतलब क्रिश्चियंस की प्रेयर है ओके
क्रिश्चियंस की एक प्रेयर होती है ना हाँ दुआओं में से एक है, उसको मैं थोड़ा हिंदी में अपने वर्ड्स में बता रहा हूँ। ये ऊपर वाले मुझे ना समझ देना, हिम्मत देना उन चीज़ों को बदलने की जो मैं बदल सकता हूँ, पेशेंस देना उन चीज़ों को ना बदलने की जो मैं नहीं बदल सकता हूँ, और विजडम देना इन दोनों के बीच के डिफरेंस को समझने की।
क्या बात है।
और मुझे ये मुझे बहुत प्यारी लगता है ये वाला, ये वाली बात, क्योंकि ये कहीं ना कहीं होता है।
<laughs>
तो हम लोग कई बार उन चीज़ों के को छेड़ने की कोशिश करते हैं जो हमारे हाथ में ही नहीं है, जैसे पॉलिटिक्स हो गया, वेदर हो गया, या दूसरों के इमोशंस हो गया, ट्रैफिक हो गया, वो चीज़ नहीं कंट्रोल में।
ट्रैफिक
आपके कंट्रोल में क्या है, मे बी वो आप ट्रैफिक में क्या कर रहे हो, ट्रैफिक में आप गाली दे रहे हो पटक पटक के, या फिर आप मे बी podcast लगा लिए कोई अच्छा सा ऐसा YSR जी का, या फिर हमारा podcast सुन रहे हो आप, तो उससे आप एक मेंटालिटी शिफ्ट आएगा और आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस भी रहेगा, हाँ मैंने कुछ गंदे सिचुएशन में भी मैंने कुछ प्रोडक्टिव अच्छा काम किया और अपने टाइम का सही यूटिलाइज किया।
यस
ये भी है। और एक चीज़ ये बोल सकता हूँ कि छोटे गोल सेट करो अपने लिए, अचीवेबल गोल्स, जैसे कि मैं एक शॉर्ट बना के वीडियो डालूंगा, वीडियो पे कितना व्यू आएगा इस पर आपका कंट्रोल नहीं है, लेकिन वीडियो बनाना आपका कंट्रोल है, तो वीडियो बना के डालो। तो ऐसे छोटे छोटे टास्क दो, उसको अचीव करो, you will feel a lot more confident,
right जिसे अपन लॉ ऑफ मोमेंटम भी कहते हैं कि स्मॉल विंस जब हम क्रिएट करते हैं तो देर इज़ मोमेंटम. और कई लोग जो गलती करते हैं बड़ा ही गोल सेट कर लेते हैं, उसके चक्कर में फिर पहुंच भी नहीं पाते हैं वहाँ तक।
momentum आता है। राइट राइट। इसमें ना एक बुक है ओ के आर करके, मेजर व्हाट मैटर्स करके एक बुक है,
Measure what matters
measure what matters करके एक बुक है। तो उसके जो ऑथर है ना, उन्होंने इंटेल में काम किया था। तो इंटेल को जब बहुत पीक पे लेके जाने के इस सिस्टम ने, ओ के आर करके एक सिस्टम होता है, पता ही होगा आपको भी, ऑब्जेक्टिव्स एंड की रिजल्ट्स।
नहीं पता।
लोग है ना ऑब्जेक्टिव सेट करते हैं और की रिजल्ट्स पे फोकस करते हैं।
ओके
तो उसमें ना कहीं ना कहीं आप ऑब्जेक्टिव ऐसा बड़ा बनाने के लिए ऑथर बोलते हैं, ऑब्जेक्टिव ऐसा बड़ा बनाओ जो थोड़ा अनअचीवेबल हो। जैसे कि I want to become the biggest podcaster in the world, वो ऑब्जेक्टिव है।
राइट
वो ऐसा होना चाहिए कि गुड, एकदम एक, एक शूटिंग स्टार जैसा जो आसमान में है, बहुत दूर है।
चैलेंज कर दे आपको
हाँ, लेकिन फिर उसके बाद ऑब्जेक्टिव के बाद आप की रिजल्ट्स बनाओ। की रिजल्ट्स ऐसे बनाओ जो आप मेजर कर सकते हो। की रिजल्ट्स जैसे कि अभी वही हो गया, पॉडकास्टर बनना है तो की रिजल्ट क्या कर सकता है कि हर हफ्ते में मैं दो न्यू सेलिब्रिटी के साथ podcast करूँगा और उसको आप मेजर करना चालू करो।
हाँ।
ऐसे जब की रिजल्ट्स आप मेजर करते रहोगे तो एक ना एक दिन आप ऑब्जेक्टिव तक पहुंच ही जाओगे। और ऐसा गूगल करती है, इंटेल ने ये सिस्टम को फॉलो किया है, गूगल ने आज तक ये फॉलो करते आ रही है पिछले बीस, पंद्रह बीस साल से, ओ के आर मेथड करके।
ओके आर मेथड क्या मस्त बताया यार, very nice. So I think social comparison से अगर हट जाएं, ओ के आर मेथड यूज़ करें, छोटे गोल सेट करें, स्मॉल विंस क्रिएट करें, तो उससे ये सेल्फ डाउट जो है वो बाहर आने लगेगा। तो सोशल मीडिया पे जैसे हमारी बात चली, तो क्या इन्फ्लुएंस आज आपको लगता है सोशल मीडिया का ओवरऑल mental health पे?
आजकल मैं देख रहा हूँ कि बहुत ज़्यादा ना एनजाइटी, वरी, ये सब चीज़ें बढ़ती ही जा रही है लोगों में। और ये इनफैक्ट ये कोरोना एक स्टडी भी आई थी, आप उसका पेपर डाल सकते हो आप कि कितना ज़्यादा ना, कितना आई थिंक फिफ्टी परसेंट या कितना परसेंट तो बहुत ज़्यादा मेंटल इलनेसेस बढ़ चुकी है कोरोना के बाद से।
ट्वेंटी परसेंट से ये डिप्रेशन बढ़ चुका है इंडियन साइकाट्री सोसाइटी के अकॉर्डिंग। फिफ्टी सिक्स मिलियन केसेस हैं डिप्रेशन के, थर्टी सिक्स मिलियन है एंजाइटी के।
राइट राइट ये वही डेटा मुझे एग्जैक्टली याद नहीं था, इसलिए मैंने पेपर डाल देना क्योंकि ना मैंने एक चीज़ वो, और वो हुआ है, मैंने भी जब नोटिस किया, जब सब कुछ बंद हो गया था, सब सिर्फ लोग अपने स्क्रीन्स पे ही देखे जा रहे थे ना, तभी कंपैरिजन और आ जाता है।
हाँ। <laughs>
और ये ह्यूमन फितरत है, हम जैसे लोगों के साथ उठते बैठते हैं हम अपने आप को कंपेयर करना चालू कर देते हैं उनसे। ये चीज़ देखो डबल एज स्वॉर्ड है। अगर आप इन्हें कुछ एक क्लोज ग्रुप के साथ कर रहे हो, अच्छे लोगों के साथ कर रहे हो, चार पांच लोगों के साथ एक मास्टरमाइंड क्रिएट करके, तो मुझे लगता है वो चीज़ आपको थोड़ी हेल्प करेगी आगे बढ़ने में। लेकिन अब सोशल मीडिया इतना वास्ट है ना कि जहाँ पे कंपैरिजन बहुत ज़्यादा आपको पगला सकता है, क्योंकि आप एक टाइम पे अपने आप को मे बी किसी सुपरस्टार के साथ कंपेयर करो, दूसरी तरफ आप है ना meditation के लिए कोई मेडिटेटर से कंपेयर कर रहे हो। मतलब हर सबके बड़े बड़े और एक्सट्रीम रिजल्ट्स सोशल मीडिया पे पड़े हुए हैं, और कहीं ना कहीं हम लोग वही देख के सोच रहे हैं कि यार ये हमारे साथ क्यों नहीं हो रहा है, हम ऐसा क्यों नहीं कर पा रहे, उससे हमारा सेल्फ डाउट भी खराब हो रहा है और मेंटली प्रेशर भी आते जा रहा है। मुझे लगता है ना ये जो कंपैरिजन की चीज़ है ना, इसने मुझे भी काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम दी है। मुझे एनजाइटी आती थी, एनजाइटी तो कभी कभी अभी भी होती है एनजाइटी, पैनिक अटैक्स आते थे वो अब रुक गए हैं। पैनिक अटैक बहुत से लोगों को शायद नहीं पता होगा, उसमें ना आप एकदम, मेरे को पहली बार हुआ तो मेरे को तो लगा मैं मरने वाला हूँ, मेरे हाथ पैर ये सब ठंडे हो गए थे। मैं एक स्टेशन पे कहीं पे था, बहुत साल पुरानी बात है। पैनिक अटैक में ऐसा होता है ना, दिल की धड़कन एकदम तेज़ हो जाती है आपकी और आपको कुछ समझ में ही नहीं आता। बैठोगे तो खड़े रहने का मन करेगा, खड़े रहोगे तो बैठने का मन करेगा, एकदम अजीब सा सीन हो जाता है। खैर पैनिक अटैक मेरा कम हो गया, अब तो मुझे आते ही नहीं है पैनिक अटैक। उसका एक सोल्यूशन, एक रीज़न यही है ना कि मैंने ना अब चीज़ें बोलना स्टार्ट कर दिया है। पहले मैं सिर्फ दिमाग में रखता था और अपने दिल में रखता था, कोई किसी के शेयर नहीं करता था। बट अब मे-, मेरी शादी हो चुकी है, मेरी वाइफ है, तो मैं अपनी वाइफ के साथ बहुत दिल खोल के बात करता हूँ। अच्छा बुरा नेगेटिव जो भी इधर कोई बात होती है ना, वो मैं निकालता हूँ। तो मैं व्यूअर्स को, जितने भी लोग हैं, मैं चाहूँगा अगर आप लोग ना मेंटली फिट रहना चाहते हो, एनजाइटी वरी ये सबसे एक बहुत अच्छा सोल्यूशन है कि यार कुछ लोग अपनी ज़िंदगी में ज़रूर रखो जिन पे आप ट्रस्ट करते रहो, जो आपकी बात सुने, जिनके सामने आप, आप आपका जो सबसे डार्क साइड है, सबसे गंदा साइड है, गंदी बातें है, बुरी बात, आपको लग, वो बोलना आना चाहिए। मैं नोटिस करता हूँ ना आजकल लोग बोलते ही नहीं है। ये कहाँ वेस्टर्न फिलोसफी कहाँ से हमने सीखा है पता नहीं, बट हम लोग है ना बोलना बंद कर दिया। बहुत से लोग दबा देते हैं, वो हर इमोशंस को ना एकदम दबा के कहीं अंदर रख के रखते हैं, जिसके वजह से ना वो दिमाग पे असर देता है और वो मेंटली हमें इश्यूज देता है।
दबा देते हैं, सप्रेस करते हैं।
मेंटली इवन फिजिकली मैं podcast किया था मैंने एक के साथ, वो मुझे बता रहे थे कि कैसे वो जो गिल्ट और ये जो इमोशंस होते हैं ना, वही कई बार मैनिफेस्ट होके हमारे बीमारी में निकल जाता है। मतलब उसे कहीं ना कहीं निकालना आपका ज़रूरी है। इसीलिए कई साइकेट्रिस्ट और ये लोग भी बोलते हैं कि आप नेचर में वॉक करने जाओ या लिखो अपने इमोशंस को कहीं लिखो, उसे फाड़ो, मतलब लिख के फाड़ दो, जला दो, लेकिन कहीं ना कहीं वो इमोशन निकलना बहुत ज़रूरी है। तो प्रैक्टिकली एक टिप है कि आप दो दो टिप हो गई कि आप ना कुछ खास लोग अपने दोस्त रखो अपनी ज़िंदगी में, मे बी आपका पार्टनर, लवर या अपने पेरेंट्स। आपके पेरेंट्स आपकी बहुत फिक्र करते हैं, हम लोग है ना पेरेंट्स की फ़िक्र नहीं करता, जो हमेशा हमारे लिए अवेलेबल रहेंगे, हम उनको गिनते ही नहीं, लेकिन सच में वो लोग जितना समझेंगे I don't know और कोई इतना अच्छे अच्छे से आपको बिना जज किए समझ पाएगा। तो पेरेंट्स से बात करो, अपने फ्रेंड से बात करो, अपनी गर्लफ्रेंड या फिर आपके पार्टनर से बात करो, इससे करो। और ये भी नहीं हो पा रहा तो एटलीस्ट बुक में या कहीं जर्नलिंग करना स्टार्ट करो, जहाँ पे आप अपने थॉट्स को, अपने इमोशंस को निकालो। ये चीज़ आपको मेंटली स्टेबल रहने में काफ़ी हेल्प करेगी।
लवली पुट, मतलब कि बहुत ही अच्छा बताया आपने कि बाहर निकाल देना बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये जो गिल्ट की आपने बात करी, किसी भी प्रकार का सप्रेशन जो है, चाहे वो हम इमोशंस को सप्रेस करें या और किसी चीज़ को, तो वो सप्रेशन कभी ना कभी आपके शरीर में या तो किसी अननेसेसरी पेन की तरह या किसी अननेसेसरी बीमारी की फॉर्म के अंदर कहीं ना कहीं मैनिफेस्ट तो ज़रूर हो ही जाता है वो। और ये बिल्कुल ट्रू है, ये बहुत हमने इतने सारे केसेस देख लिए मैंने जिसमें डॉक्टर्स ने एमआरआई कर लिया है, सब कर लिया है, एक्सरे निकाल लिए हैं, लेकिन कोई वजह नहीं निकल के आ रही, स्टिल बंदा परेशान है। लेकिन फिर जब उसके पास्ट को हील करते हैं या उसके कोई ट्रॉमा अंदर पड़ा है उसको हील करते हैं, जैसे वो निकलता है इंसान ठीक होने लग जाता है, कम्प्लीटली हील होने लग जाता है। सो जो एक्सप्रेशन है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इनफैक्ट कई जगहों पे तो नहीं कथारसिस यूज़ किया जाता है।
नहीं पता।
कथारसिस क्या प्रोसेस होता है कि आपका जो भी सप्रेशन है उस सप्रेशन को आप एक्शन के ज़रिए ख़त्म करते हो।
अच्छा, कथासिस।
तो हाँ, कथारसिस इसे कहते हैं। तो कथारसिस में या तो आप ज़ोर से नाचेंगे या चीज़ें फोड़ देंगे या चिल्लाएंगे या ज़ोर से रोएंगे। तो अगर आप ओशो को फॉलो करते हो तो ओशो के meditation में कथारसिस बहुत फॉलो करता था ओशो। ओशो के नहीं लाफ्टर है, एक पॉइंट पे सबको हंसाया जा रहा है, सब हंस रहे हैं, फिर सब नाच रहे हैं, सब फिर बिल्कुल साइलेंट बैठ गए हैं। तो कथारसिस बॉडी को यूज़ करते हुए जो भी हिडन सप्रेशन है उन सबको रिलीज़ कर देना, दैट इज़ कॉल्ड कैथार्सिस। तो हमारी कल्चर में कथारसिस हमेशा इस तरह है, जैसे किसी लव्ड वन की डेथ होती है तो इस डेथ का ट्रॉमा बहुत अंदर बैठ सकता है, ठीक है, जो कहते हैं दिल पत्थर हो जाना या आंसू सूख जाना, रो, उनको रोने के लिए बोलते हैं।
इसलिए बोलते हैं रो रो ना, लोगों को बोलते हैं रोने बोलते हैं, जो रोते नहीं है।
और कोई अगर शौक में चला गया तो उसको रोना नहीं आता है, तो उस केस के अंदर वो बंदा बिल्कुल या तो पागल हो जाता है या फिर डिप्रेशन में चला जाता है, बाहर नहीं आ पाता। तो जो गांव में, अगर आप तो गांव के बैकग्राउंड से हैं, मैं तो मैं गांव के बैकग्राउंड से काफ़ी हूँ, तो हमने गांव में आप देखें तो कलेक्टिव रोना होता है, एक साथ मिलकर सब रोते हैं ज़ोर से, और कोई भी मेहमान आए तो ज़ोर से रोते हैं, अपनी छाती भी पीटते हैं, तो पूरा बॉडी का यूज़ करते हैं ज़ोर से रो करके, चिल्ला करके। This is an expression of grief जिसको आप एक्सप्रेस कर रहे हो और बाहर निकाल रहे हो। जो ये कर ले रहा है वो जल्दी इसमें से बाहर आ जाएगा। तो ये कथारसिस हम लोग नेचुरली भी फॉलो करते हैं, लेकिन अपब्रिंगिंग ऐसी है कि स्पेशली मेल के साथ में ऐसा होता है कि फीमेल नेचुरली कथारसिस करती रहती हैं, उनका नेचुरल प्रोसेस है कथारसिस का, वो चिल्ला लेगी, वो रो लेगी, राइट, एक्सप्रेस कर देगी। लेकिन मेल को बचपन से ही ऐसी ट्रेनिंग दी जाती है कि भाई थोड़ा सा रो ले तो उसे बोलते हैं कि क्या लड़की की तरह रो रहा है, ठीक है, थोड़ा सा उसको दर्द हो जाए तो बोले क्या मर्द को दर्द नहीं होता, ठीक है।
लड़की है क्या? हाँ।
तो ये सारी बातें करके उसकी ऐसी कंडीशनिंग की जाती है कि वो ये नॉर्मल नहीं समझता, इसके अराउंड एक स्टिग्मा उसके अंदर रहता है। वो स्टिग्मा की मैं शेयर नहीं कर सकता, मैं बता नहीं सकता, मैं बताऊंगा तो लोग क्या सोचेंगे, हंसे तो क्या होगा। इस वजह से ये बहुत अच्छा पॉइंट आपने कहा कि कुछ दोस्त ऐसे होने चाहिए जिनके पास में आपके अंदर कोई फियर ऑफ जजमेंट नहीं है कि मुझे ये पागल नहीं समझेंगे, मेरा ये मजाक नहीं बनाएंगे, मुझे ये बेवकूफ़ नहीं समझेंगे। इवन पढ़े लिखे लोग भी आजकल उन्हें अगर बात करो डिप्रेशन क्या होता है, वो लोग ऐसे कहते हैं कि बेवकूफ़ी है, पागलपन है, कुछ नहीं होता डिप्रेशन, ठीक है, दो जाकर के माता पिता के थप्पड़ खा ले ठीक हो जाएगा, ठीक है। सो ये स्टिग्मा है, लोगों को पता ही नहीं है कि क्या होता है, and people see it as कि कोई बेवकूफ़ इंसान है जो डिप्रेशन में जाते हैं, ना समझ लोग हैं जो डिप्रेशन में जाते हैं। ऐसा एक स्टिग्मा भी है जो स्टिग्मा एक्चुअली लोगों को अनकंफर्टेबल करता है कि मैं जाके सपोर्ट ले लूँ या मैं जा कर के बात कर लूँ। So what do you think on ये podcast? एक्चुअली तो इनिशिएटिव इसी चीज़ पे है कि ऐसी बातें हर podcast में हम मेंटल वेलनेस तो लेकर ही आते ही हैं, ताकि थोड़ा बात, जितनी ज़्यादा बात होगी उतना ये नॉर्मल होगा कि लोग इजीली शेयर कर सकेंगे। जैसे आपने पब्लिक प्लेटफॉर्म पे इजीली कहा कि मुझे एंग्जाइटी आया, पैनिक अटैक आया, राइट। जनरली लोग बताना नहीं चाहते हैं ये चीज़ों को, अंदर छुपा के रखते हैं। अगर आप, मैं जो लास्ट सीज़न था शायद कॉफ़ी विद करण में, तो उन्होंने कहा कि वो एंग्जाइटी के लिए थेरेपी ले रहे थे। जिस बात को उन्होंने बहुत समय तक बताया भी नहीं किसी को, उस सीज़न के अंदर उन्होंने पहली बार बताया कि मैं पहली बार बता रहा हूँ कि मैं भी एंग्जाइटी और इन सब की थेरेपी ले रहा था। अब देखिए आपकी जो इंसान अपनी सेक्सुअलिटी को लेकर के इतना वोकल है और क्लियरली सबको बता देता है, ज़रा भी उसको फ़िक्र नहीं है, वो इंसान भी अपनी एंग्जाइटी को लेकर के इतना क्लियर नहीं था कि मैं सबके सामने बताऊं। So how to end this stigma, what do you think, क्या किया जा सकता है?
नहीं, आपने जो बताया, आई थिंक आपकी क्वेश्चन में आपने सोल्यूशन दे दिया था कि हमें जितना बात करना चाहिए। स्टिग्मा तो वही होता है जिसके बारे में बात करने से भी लोग घबरा रहे हैं।
यस,
और ये बात एकदम सही है, आपने बहुत प्यारा पॉइंट रखा कि करण जौहर जैसा मतलब वोकल बंदा भी इसको, क्योंकि कहीं ना कहीं हमें लग, लोग ना ल, कि ये मेंटली वीक है, मेंटली ये थोड़ा कमज़ोर है, ऐसे टाइप की चीज़ें हैं।
हाँ,
बट मुझे लगता है यार अच्छे से अच्छे इंसान के साथ होता है, बस लोग बताते नहीं हैं कई बार। और स्पेशली जो लोग हाई पोजीशन पे जितना आप जाते जाओगे उतना यहाँ से प्रेशर बढ़ता जाता है लोगों का। और वो हो गई तो मुझे लगता है यही, हमें तो बात करके जैसे आप बता रहे हो लोगों को, जैसे मैंने बताया, मैं भी पहले सोचता था नहीं बताया करूँ, लेकिन मुझे भी था कि मैं बताऊँगा तो मुझे पता है कि शायद कुछ लोगों को ये चीज़ अजीब लगेगी, यार यार ये तो इतनी बुक पढ़ता है फिर भी इसको इसको भी हो रहा है, ये इतनी कितना ज्ञान करता है ये फिर, बट बात वो है ही नहीं यार, मैं भी इंसान हूँ, मुझे भी बुखार चढ़ता है, बुखार होता है, मुझे भी, मेरा भी पेट ख़राब होता है, वैसे ये भी हमारा दिमाग भी उसकी भी बीमारी है, काइंड ऑफ ही प्रॉब्लम है जो एनजाइटी ये सब चीज़ें, और वो कोई इतनी बड़ी बात नहीं है कि यार हो गई तो मतलब मैं कुछ कर नहीं पाऊँगा। नहीं, मैं अभी भी अच्छे से काम कर रहा हूँ, मेरा पहले से ज़्यादा काम कर रहा हूँ। पहले जब मैं थोड़ा काम करता था मेरे को एनजाइटी होती थी, अब मैं उससे ज़्यादा प्रोजेक्ट्स कर रहा हूँ। अभी भी कभी कभी एनजाइटी जैसा होता है, लेकिन अब मैं बात करके निकाल देता हूँ। अब मुझे सीख गया हूँ कि उसको हैंडल कैसे करना है।
यस, कई बार वो प्रेजेंट रहेगी बट हमें उसे हैंडल करना सीख लेना है।
आ गया है, बहुत मच बेटर हो गया हूँ मैं पहले से तो।
और और इसमें कई बार ये जो पॉइंट आपने कहा कि जैसे मैं, मैं वेलनेस पे बात करता हूँ काफ़ी, मेंटल वेलनेस और इस पे, तो रिसेंटली मुझे एक बैक्टीरियल इन्फेक्शन हुआ, ठीक है, तो आई वाज टेकिंग क्लास, तो एंडोस्कोपी हुआ था मेरा, तो मैं क्लास में बताया कि एंडोस्कोपी हुआ है आज, तो थोड़ा एनर्जी डाउन है, तो आप लोगों से ज़्यादा जोश चाहिए होगा। तो मैंने बताया कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो गया, तो बोले आपको कैसे हो गया? भाई कि <laughs> मैं आपका मेंटर हूँ, ये मैं जानता हूँ, ये आप जानते हो, बैक्टीरिया थोड़ी जानता है। <laughs>
बट लोगों के दिमाग में कहीं ना कहीं ऐसा ही, और ये सिखा रहा है तो इसको तो होना ही चाहिए। ऐसा क्या आप सोचते हैं कि डॉक्टर है तो डॉक्टर बीमारी नहीं पड़ना चाहिए? ऐसा नहीं होता ना भाई, वो भी इंसान है, उसको भी चीज़ें तो होगी। हम सिर्फ आपको जो नॉलेज मिली है हम वो पोर्ट्रे कर रहे हैं। मैं तो ये बोल भी नहीं रहा कि भाई मैंने पूरी दुनिया का हमने ज्ञान लेके बैठा है, हमें सब चीज़ पता नहीं, हम भी सीख ही रहे हैं, हम भी प्रोसेस में ही हैं, हमें भी बहुत सी चीज़ें पता चलती है, लेकिन जितनी पता चल रही है हम शेयर कर रहे हैं ताकि आपको भी मालूम पड़े, आप उस चीज़ के बारे में कुछ कर सको, हम मिल के ग्रो हो सके।
तो coming to the point of content, हम सेल्फ डाउट की बात की, कंटेंट बनाते समय लोगों को सेल्फ डाउट रहते हैं कई बार, जिसकी वजह से वो कंसिस्टेंसी जो आनी चाहिए वो कंसिस्टेंसी नहीं आती है। तो एक बार माइंडसेट पे काम कर लिया, वरी को हैंडल कर लिया, सेल्फ डाउट को हैंडल कर लिया, सो कोई ऐसे दो तीन इम्पोर्टेंट हैक्स जो आप बता सको कि कंटेंट क्रिएशन में सक्सेस पाने के लिए, स्पेशली इस फील्ड में अगर किसी को सक्सेस पानी है तो क्या दो तीन चीज़ें जो आपने ऑब्जर्व करी होंगी पैटर्न अपनी लाइफ में जो फॉलो करना चाहिए?
मुझे लगता है मेरा चैनल चला ना दो तीन रीजंस की वजह से चला। मेरा चैनल बहुत जल्दी चला। पहले तो उसमें नॉवेल्टी थी, एक नयापन था। आप नोटिस करना न्यू, जब अभी जैसे आईफोन का भी लॉन्च हुआ था ना, उनका जब स्पीच हो रही थी ना, तो पावर वर्ड्स का यूज़ करा जाता है, बहुत पावर वर्ड्स होता है, जैसे कि यू, आप कंटेंट में जब आप आप करके बात करते हो तो वो ज़्यादा चलता है। न्यू ये वर्ड लोगों को बहुत, फर्स्ट पे यू था, सेकंड पे न्यू था, नया, लोगों को नयापन बहुत पसंद आता है।
अच्छा,
नॉवेल्टी बायस, आप हमारे दिमाग में नॉवेल्टी बायस होता है, तो आप ना नया चीज़ें करने की कोशिश करो। मेरा जो यूट्यूब चैनल चला वो चला क्योंकि मैं बुक की समरी एक नए तरीके से दे रहा था, वाइट बोर्ड एनिमेशन जो बहुत अलग था, हटके था, तो वो लोगों को ग्रैब किया, बहुत लोगों ने उस चीज़ को पसंद किया। अब नॉवेल्टी लाने के लिए ना मैं एक चीज़, एक स्किल बोलूँगा कि आप ना कंटेंट राइटिंग पे फोकस करो।
जैसे कि फॉर एग्जांपल आपने देखा होगा कई सारी बड़ी बड़ी मूवीज़ होती है जिसमें बहुत बड़े अच्छे अच्छे डायरेक्टर्स होते हैं, एक्टर्स होते हैं, हर चीज़ अच्छी होती है, स्टोरी में दम नहीं होता, नहीं चलती है मूवी इतनी ज़्यादा, ख़राब चलती है। वहीं कई बार ऐसा होता है कि जो मूवीज़ में कोई इतना बड़ा डायरेक्टर नहीं है, अच्छे एक्टर्स नहीं है, लेकिन स्टोरी बहुत पावरफुल होती है, तो वो काफ़ी ज़्यादा चल जाती है। क्योंकि एट द एंड स्टोरी बहुत पावर, वो स्टोरी जो होती है ना, कंटेंट जो होता है ना, राइटिंग स्पेशली जो स्क्रिप्ट, वो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। मुझे लगता है उसके बारे में लोगों को सीखना चाहिए, क्योंकि वो एक बेस है, उसके बेसिस पे आप अच्छी editing, V F X, sound, actors, वो लोगों को खड़ा करके एक बड़ी इमारत आप काइंड ऑफ क्रिएट कर सकते हो। तो प्रैक्टिकल टिप तो मैं ये देना चाहूँगा कि आप कंटेंट राइटिंग पे फोकस करो, उसको सीखने की कोशिश करो, कॉपी राइटिंग सीखने की कोशिश करो। इससे आपको मालूम पड़ेगा कैसे आप अपने कंटेंट में नॉवल्टी ला सकते हो, अच्छापन ला सकते हो, कुछ क्रिएटिव अच्छा ला के लोगों को ग्रैब कर सकते हो उनका अटेंशन। ये है क्या। और दूसरा एक और चीज़ है कि आप ना देखना चालू करो मार्केट में क्या चल रहा है राइट नाउ।
हम्म।
जैसे कि नॉवल नॉवल्टी अब डायरेक्टली आपके लिए आना भी बहुत मुश्किल है। एक बुक है where do great ideas come from, उसमें ऑथर बताते हैं कि यार कोई भी आइडिया ना एक्चुअल में ऐसा नहीं कि मैंने एकदम स्क्रैच से मेरे दिमाग में आया, मैंने ही पैदा किया हूँ। आइडिया कहीं ना कहीं मैक्सिमम टाइम यहाँ वहाँ से ही आता है। जैसे कि podcast का आइडिया किसी इंसान को इंटरव्यू से आया होगा कि यार इंटरव्यू में सिर्फ एक सवाल एक जवाब एक सवाल एक होता है, चलो एक काम करते हैं सवाल जवाब के बजाय कन्वर्सेशन करते हैं दोस्तों की तरह, तो वहाँ से podcast आ गया। पुराने आइडियाज़ पे कुछ नया तड़का लगा के आप ना न्यू आइडियाज़ क्रिएट कर सकते हो, उस बुक में वो बताया गया है बेसिकली। तो आप, मैं यही बोल रहा हूँ कि देखो आप मार्केट में क्या चल रहा है और उसके हिसाब से आप ना थोड़ा सा तड़का लगा के अपनापन डालना चाल डालो करो, और ऐसा चलता भी है मार्केट में बहुत सारे।
बहुत बढ़िया आपने कहा कि कई बार कहते हैं कि you should not start from the scratch, you should spark your creativity by looking at other thing. दूसरी चीज़ों पे देख करके हमें क्रिएटिविटी को स्पार्क कर लेना चाहिए। जो कई लोग ये कहते हैं ना दैट uh, मेरा ये मेरा बनाया हुआ ओरिजिनल है, तो I always say that originality is a myth. कोई भी चीज़ हंड्रेड परसेंट ओरिजिनल आप नहीं बना सकते इस दुनिया के अंदर। Basically creativity means acquisition and reorganisation. दो पार्ट्स होते हैं क्रिएटिविटी के, first you acquire and then you reorganise. तो अगर Einstein gave E equal to M C square, तो ई पहले से था, एम पहले से था, सी पहले से था। He acquired E, he acquired M, he acquired C, and he found the relationship between them, and then E equal to M C square happened, right?
बन गया, right, Exactly.
So it's about acquisition reorganisation. तो एक बहुत अच्छा पॉइंट आपने यहाँ पे आई थिंक बड़ी सिंपल भाषा में कहा है कि पहले जाके कुछ पढ़ लो, सीख लो, देख लो मार्केट को, तो वहाँ से अपनी क्रिएटिविटी को एक स्पार्क दे दो, एंड देन आपका माइंड खुद ही उसे रीऑर्गेनाइज करके और कुछ खूबसूरत सी चीज़ बना करके और आगे दे देगा। बहुत बढ़िया जी। जिशान, मैं जब भी लोगों से मिलता हूँ, जो भी लोग सफल होते हैं, तो वो आध्यात्मिकता को बड़ा मानते हैं कि वो एक स्पिरिचुअलिटी का बहुत बड़ा रोल मानते हैं अपनी सक्सेस में और आगे बढ़ने में। तो आपकी इस कंटेंट क्रिएशन की सक्सेस के अंदर स्पिरिचुअलिटी का क्या रोल रहा?
मेरे हिसाब से ना ये एनजाइटी वरी ये सब होता ही ज़्यादा है जब ना हम कम स्पिरिचुअल होना लग जाते हैं। जब हम लगने लग जाते हैं कि हर चीज़ हमसे ही हो रही है, हम ही कर रहे हैं, मैं करूँगा तो ही होगा, नहीं करूँगा तो नहीं होगा। मैं मतलब चीज़ें हम बहुत ज़्यादा जब कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं ना, तब मुझे लगता है ना ये प्रॉब्लम ज़्यादा होने लग जाती है यहाँ पे, क्योंकि हमें लगता है सब हम कर रहे हैं। लेकिन जैसे ही पर्सपेक्टिव शिफ्ट होकर हमारे दिमाग में आता है कि नहीं कोई और है, एक हायर पावर है, खुदा है, भगवान है, या कुछ तो है जो हमारे ऊपर जो चीज़ों को चला रहा है। जैसे आपकी मेंटालिटी ऐसी बन गई ना, आप थोड़ा हल्के हो जाओगे कि यार मैं तो सिर्फ काम कर रहा हूँ, करने वाला तो ऊपर वाला है। और मैंने ये चीज़ नोटिस की, मैंने भी कई सारे podcast सक्सेसफुल लोगों के किए हैं, मैंने वो लोग के अंदर एक रहता है कि नहीं यार I am lucky, मैं भी अपने आप को लकी ही मानता हूँ, क्योंकि मैंने तो बहुत सारे लोग कर रहे हैं, मुझे भी ऐसा लगता है कहीं ना कहीं ऊपर वाले का एक हाथ रहता ही है, वो चाहेगा तो ही होगा, वो चाहा तभी मैं इधर आया, नहीं तो मैं कल बीमार भी हो सकता था, आज कुछ भी हो सकता था, रास्ते में कुछ भी हो सकता था।
राइट right <laughs>
अभी हम लोग कल भी ना, मैं गीगल भाई मेरे जो आप बोल सकते हो seeken और गीगल है, हम लोग भी डिस्कस कर रहे थे, तो he was more of like scientific approach ये सब लाइफ को लेके ही वॉज टॉकिंग अबाउट। मैंने ज़्यादा तब वो टाइम पे मैंने बोला कि what is the purpose of life, ऐसे बड़े बड़े क्वेश्चन आते हैं ना कई बार कि ज़िंदगी का पर्पस क्या है, ये सब क्या है। और पता नहीं मेरे साथ ही हुआ, कभी आपके साथ भी ऐसा हुआ है? मेरे ना बचपन में ऐसा मेरे साथ बहुत बार हुआ कि अभी भी कभी भी दिमाग में कभी कभी आता है कि यार मैं मैं ही क्यों हूँ। कभी आपने ऐसा सोचा है कि आईने में जो दिख रहा है वो मैं ही क्यों हूँ, कोई और क्यों नहीं है, और जैसा मैं फील कर पा रहा हूँ वैसे ही मैं ही क्यों फील कर रहा हूँ, ऐसा कभी आपने सोचा है कुछ?
एग्जैक्टली ये तो नहीं, बट ऐसा आता है कि मैं कौन हूँ, who am I, मतलब this person who is existing, why he exist and why he is there, who is he?
हाँ, मैं कौन हूँ, मतलब
Because body नाम तो नहीं है, नाम तो लोगों ने दे दिया है, तो नाम भी नहीं हूँ। शरीर हूँ क्या? तो शरीर भी नहीं हूँ। तो जब मैं कह रहा हूँ कि मैं yogendrasinghrathore, तो ये मैं कौन है? ये शरीर है। अगर ये शरीर है तो जब मैं पाँच साल का था तब भी मैं yogendrasinghrathore था, शरीर तो कुछ और था उस टाइम पे, आज शरीर कुछ और है। साठ साल का भी yogendrasinghrathore ही रहेगा, शरीर तो बदल जाएगा। तो शरीर तो कंटिन्यूसली बदल रहा है। कहते हैं एक साल में पूरी बॉडी रिसाइकल हो जाती है हमारी, every year entire body recycles. तो पूरी बॉडी रिसाइकल हो रही है ये तो। हालांकि चेंज इतना स्मॉल होता है कि पाँच दस साल बाद हमें एक्चुअली पता चलता है कि हाँ इतना बदल गया हूँ मैं, बट वो हर रोज़ धीरे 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 बदल रहा है। तो शरीर तो हर रोज़ बदल रहा है। वो तीन साल वाला yogendrasinghrathore तो अलग था, उसकी जो शरीर थी वो तो अलग थी, बिल्कुल बॉडी तो अलग थी। तो यानी बॉडी तो नहीं हूँ, ये बात तो पक्की है। फिर दूसरा आता है कि क्या पर्सनालिटी हूँ, व्यक्तित्व जो अंदर पर्सनालिटी है वो है क्या? अब पर्सनालिटी भी तीन साल के बच्चे की अलग थी, आठ साल में अलग थी, आज अलग है, साठ साल का हो जाऊंगा शायद सटिया जाए, सटिया गया तो अलग <laughs> अलग पर्सनालिटी हो जाएगी।
<laughs>
तो व्यक्तित्व भी तो बदल रहा है, तो यानी जो पर्सनालिटी है वो भी नहीं हूँ, तो फिर क्या हूँ?
ये क्वेश्चन ये एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस की तरफ चले जाता है। लोग लोग पगला लोग है ना बहुत वो हो जाते हैं इस क्वेश्चन को लेके।
इससे पता क्या कहते हैं, स्पिरिचुअल स्ट्रेस।
हाँ,
अगर इनके सवालों के ज-, इसलिए कंटेम्पलेशन और सेल्फ रिफ्लेक्शन ज़रूरी है। अगर वो नहीं किया ना हमने, तो वो इंसान स्पिरिचुअल स्ट्रेस में चला जाता है। अब इन ये सवाल उसे ऐसा घेर लेते हैं, तो कई बार स्पिरिचुअलिटी इसलिए भी ज़रूरी है कि अगर हमारे अंदर ये सवाल उठते हैं, अगर सीकिंग है हमारे अंदर कि एक खोजने वाला दिमाग है, क्यूरियस दिमाग है, तो ये क्यूरियस दिमाग को खोजना बहुत ज़रूरी है। अगर वो खोजेगा नहीं तो उसका गेम सेट होगा नहीं।
राइट, ये ज़्यादातर स्मार्ट लोगों के साथ ही होती है ये चीज़, एग्जिस्ट मतलब क्वेश्चंस करते हैं ये सब चीज़ें। और जैसे कि और कई सारे स्टीव जॉब्स ये लोग भी इंडिया आए थे, उनको भी यही हो रहा था, एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस हो रहा था कि मैं कौन हूँ, मैं क्या हूँ, उसके जवाब ढूंढने वो कई बार इंडिया आते। तो मैं जब ये सब सवाल इतने बड़े हैं ना, इतने ज़्यादा हैं ना, मैं इसके लिए इसका आंसर स्पिरिचुअलिटी में ढूंढता हूँ। क्योंकि अगर आप साइंटिफिक तरीके, I am a scientific person मैं, लेकिन एक बात है, अभी जैसे कि मैं, मैं कल भी एग्जांपल दे रहा था, ये मोबाइल है, मैं अपनी पूरी ज़िंदगी सिर्फ ये मोबाइल कैसे बना, कैसे काम करता है, इसमें निकाल सकता हूँ, फिर भी नहीं समझ पाऊंगा एट द एंड कि एग्जैक्टली चल रही कैसे है, क्योंकि साइंस भी एक टाइम बाद एग्जैक्टली नहीं पता, ये सिर्फ बोलते हैं कि हाँ ये नेचर है, ऐसा इसलिए काम करता है, बट वो क्यों काम करता है नहीं, बस वो ऐसा है, इसकी ये प्रॉपर्टीज़ है। साइंस भी एक टाइम तक आंसर नहीं दे पाता है। और अगर आप फिर क्वेश्चन ही क्वेश्चन भरे रहेंगे तो आप पगला भी जाओगे। इसलिए कई बार जो साइंटिस्ट होते हैं जो बहुत ज़्यादा घुस जाते हैं इसमें सिर्फ साइंटिफिक अप्रोच में, कई बार वो लोग इधर से एड हो जाता है, वो लोगों को नहीं समझ में आता कि क्योंकि दुनिया बहुत वास्ट है, बहुत वास्ट है, ये कैसे काम करता है, मैं हर चीज़ के पीछे नहीं जा सकता।
<laughs>
तो मेरा मतलब ये है कि बहुत सारे क्वेश्चन इनका आंसर हमें नहीं मालूम पड़ने वाला है, और वो क्वेश्चन के आंसर मैं स्पिरिचुअलिटी में ढूंढता हूँ, वहीं से मिलते कि यार मैं बिलीव करता हूँ कोई तो है जो इतनी कॉम्प्लेक्स चीज़ पूरी दुनिया को चला रहा है, और वो चीज़ मुझे टेंशन फ्री रह के अपने काम करने में हेल्प करती है।
राइट, सो आई थिंक एक स्पिरिचुअल होने से एक, एक आई थिंक एक स्ट्रेस कम होता है इंसान का, और इवन ईगो भी नहीं, एरोगेंस भी नहीं आती है कि आप अगर फेल हो रहे हो तो आपके मन में एक है कि कोई संभालने वाला है, लेकिन अगर आप सफल हो रहे हो तो भी आपको है कि मैंने नहीं किया है ये।
हाँ। हाँ।
काफ़ी आपने किताबें पढ़ी हैं, आप इतने वीडियोस बनाए, so how do you see the role of reading in growth?
Success पाने का कोई शॉर्टकट तो नहीं है, ठीक है, लेकिन अगर कोई शॉर्टकट है तो मुझे लगता है वो रीडिंग या फिर मेंटोर से सीखना है।
हाँ।
क्योंकि अगर आपको जैसे कि मैंने मेरा पहला वीडियो जो मैंने बनाया था ना यूट्यूब पे, सबसे पहला, आज उस पर काफ़ी अच्छे व्यूज़ आ गए, पहले नहीं आए थे, इंग्लिश में मैंने बनाया था। तो उसमें मैंने यही चीज़ को बताया था कि अगर तीन रास्ते एक इंसान के पास बॉडी बिल्डर बनना है, मेरे को अगर आर्नोल्ड की तरह बॉडी बनानी है, वर्ल्ड का सबसे बड़ा चैम्पियन बनना है बॉडी बिल्डिंग में, तो तीन रास्ते हैं। या तो पहला रास्ता कि मैं खुद से करूँ, खुद से मुझे जो मेरे दिमाग में आता है, जो एक्सरसाइज करने का मन कर रहा है वो करूँ, जो मेरे खुद की मेरे को खुद का ज्ञान मेरे को देता है डाइट वो फॉलो करूँ। दूसरा रास्ता है कि मैं नॉर्मल सी जिम चले जाऊँ, नॉर्मल जिम वालों से बात करूँ जो जिम मेरे को सिखाती है, एवरेज चीज़ें सिखाती है वो एवरेज चीज़ें करूँ। या अगर थर्ड ऑप्शन है कि आर्नोल्ड मुझे खुद सिखाएगा और मैं उससे सीखूँ, तो बताओ इन तीनों में से कौन सा रास्ता सबसे बेस्ट है?
हम्म।
तो कोई भी बोलेगा आर्नोल्ड वाला ही सबसे बेस्ट है अगर वो पॉसिबल है तो।
तो मुझे लगता है ना, हाँ अपनी लाइफ में मुझे आर्नोल्ड तो नहीं मिल सकता है राइट नाउ, लेकिन आर्नोल्ड की बुक मुझे मिल सकती है। उसकी बुक है जिसके अंदर उसने डिटेल में बता के रखा है कि मैंने कैसे ये चीज़ अचीव की है, या तो उसने लिखा है तो किसी खास इंसान ने उसके लिखा है।
राइट, हाँ,
तो मुझे लगता है एक शॉर्टकट तरीका ये है कि आप उस इंसान से सीख लो। अगर डायरेक्टली उसको अप्रोच कर सकते हो, आर्नोल्ड तुम्हारे को ट्रेन कर रहे तो बेस्ट है, बट अगर तुम्हारे अंदर उतनी कैपेबिलिटी नहीं है, पहचान नहीं है, पैसा नहीं है, तो एटलीस्ट एक बुक उसका चीट कोड है कि उसकी बुक पढ़ लो।
राइट।
उसने मोस्ट ऑफ द टाइम अच्छे अच्छे लोगों की अच्छी बुक्स होती है जिसने, जिसके अंदर उन्होंने अपनी पूरी बातें दिल खोल के बताई होती है। तो मुझे लगता है ये एक शॉर्टकट बुक इसलिए पढ़नी चाहिए। फ़ायदे तो मैं गिनाने जो तो बहुत सारे हैं, आपका पर्सपेक्टिव खुल जाता है, आपका दिमाग खुल जाता है, आपको अलग, आपको एक्सपीरियंस मिलता है, आपको ना आइडियाज़ मिलना चालू होते हैं। मेरे
कई बार चाइल्डहुड की कंडीशनिंग भी चेंज होती है।
राइट, अभी जैसे कि इलॉन मस्क भी जो है ना, वो बोलते हैं कि मुझे बुक्स ने पाला है। उनकी बुक में उन्होंने बोला कि मुझे बुक्स ने पाला है। वो एक एक हफ्ते में कई बार है ना कई सारी बुक्स पढ़ डालते थे। वो रॉकेट साइंटिस्ट कैसे बने? उन्होंने कोई कोर्स ये सब चीज़ नहीं किया, उन्होंने बुक्स पढ़ा, बुक्स से पढ़ पढ़ के वो रॉकेट साइंटिस्ट बन गए। आज उन्होंने टेस्ला बनाई, उन्होंने स्पेस एक्स बना दिया, जिसमें वो कितने सक्सेसफुल बन गए। तो अगर एक इंसान को बुक्स इतनी बड़ी बिलियनर बनने में हेल्प कर सकती है, तो यार आप क्यों आप लोग नहीं पढ़ रहे हो?
क्या बात है। <laughs> So I think reading is very important part of your life and I think लोगों को भी करना चाहिए। ये कितना बढ़िया पॉइंट कहा कि शॉर्टकट अगर कुछ है तो रीडिंग एंड मेंटर से सीखना ही है, बिकॉज एक आदमी किताब लिखता है शायद अपने जीवन के पाँच साल सात साल, कोई तो अपने जीवन के दस बारह साल की कहानी सब कुछ उसमें डाल दिया, और उसका दस बारह साल आपने दो दिन में पढ़ दिया, पाँच सात दिन में पढ़ दिया, तो यानी कि वो एक्स्ट्रा जो आप शायद अपने अनुभवों से सीखने जाते तो शायद आपको आठ दस साल और लगते जो अनुभव आपने पहले ही सीख लिए। तो it is saving your time as well, plus it is giving you wisdom as well. Beautifully explained. And before we move to the rapid fire, my last question is, any three tips that you can give to be successful? Any three tips you can give?
मेरे हिसाब से पहला तो यही है कि यार बड़ा माइंडसेट, कुछ बड़ा सोचने की हिम्मत रखो। बड़ा सोचने के बाद आप अपनी लाइफ में जो अभी लास्ट पॉइंट था, मेंटर्स रखो, बुक रीड करना स्टार्ट करो और हमेशा कुछ ना कुछ एक्सपेरिमेंट करते रहो, सीखते रहो, सीखते रहोगे। मतलब दो ही मेरे हिसाब से, एक मेंटालिटी है और एक्शन लेना है, एकदम क्रक्स निकाल दे दो। मेंटालिटी पे काम करो और एक्शन लेने पे काम करो, आप है ना लाइफ में आगे बढ़ोगे ही बढ़ोगे, पक्की बात है।
Lovely, lovely. So now we will move to the rapid fire with Jishan. Ready, Jishan? So now we go rapid fire with Jishan.
Ready, ready.
Empathy in business, strength है या weakness है?
Strength,
Your circle, full of full but fruitful या फिर many and diverse?
few and fruitful,
Intellectual Jishan या action taker Jishan?
action taker Zeeshan,
One discipline hack that never fails you.
reading, learning,
Self-care routine after a long work week.
going some place, chill out, movies,
Go to tech gadget for creative process.
laptop,
Content creation का सबसे बड़ा चैलेंज।
Uh, staying focused.
Social media blessing या curse?
Depends how you use it. I am using it as a blessing.
One business guru you always listen to?
Tony Robbins अभी वापस चालू किया, पहले मैंने सुना फिर छोड़ दिया था, फिर वापस से सुनना चालू किया।
Personal branding एक नेचुरल टैलेंट या learned skill?
You can definitely learn it.
The book that change your perspective on life?
Rich Dad Poor Dad, Think and Grow Rich.
E books और फिजिकल बुक?
Physical books.
सबसे डिफिकल्ट इंजीनियरिंग सब्जेक्ट?
याद भी नहीं है मेरे को इंजीनियरिंग के सब्जेक्ट्स। <laughs>
<laughs> मैक्सिमम इंजीनियर्स की कहानी है ये।
मेरे को क्या सीखा मुझे नहीं याद है भाई। <laughs>
If not a podcaster, tech entrepreneur या फिर full time engineer?
मैं एक टीचर होता।
One goal for the next year, scale your podcast या फिर start a new venture?
Scale podcast.
One historical figure you would like to invite on your podcast?
Napoleon Hill.
Chill out time, reading a book या going for a walk?
Going, going for walk, क्योंकि मैंने रीड बहुत ज़्यादा ही, मतलब ज़्यादा ही ज्ञान हो गया दिमाग में बस।
<laughs> If tomorrow you wake up losing all your wealth and identity, how will you start again?
Definitely content creator.
अगर आपकी ज़िंदगी पे किताब लिखी जाए तो उसका टाइटल क्या होगा?
The boy who read and became a inspiration to millions.
<laughs> एंड तीन वर्ड्स में अगर अपना पर्पस डिफाइन करना हो।
आई थिंक एजुकेट करना लोगों को, मोर एक्शंस लेने पे हेल्प करना और कुछ उनकी लाइफ में उनको नेक्स्ट लेवल पे लेके जाने में हेल्प करना।
लवली।